हेलो फ्रेंड, राधे राधे। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे अरबी के पत्ते के पकौड़े, वो भी Bina Tel के हमने बनाया है। ये रही अरबी के पत्ते के पकौड़े, ये काले वाले नहीं हैं। एक होती है अंग्रेजी पत्ते, वो पत्ते नहीं, ये वो वाले पत्ते हैं जो गले में खराश होती है और इसे खराश के दूर करने के लिए गले के इसमें हमने वो चीज़ डाली है कि जो गले में खराश ना हो पाए। चने की दाल हमने भिगो ली है, भिगोने के बाद इसे फूल गया है। फूलने के बाद इसे हम मिक्सर में पीस लेंगे। ये हमने मिक्सर में चने की दाल को डाल लिया है, इसमें हमने लहसुन डाल ली है और हरी मिर्च डाल दी है और इसमें हमने प्याज डाला है। प्याज डालने से गले में खराश नहीं होती है। और ये आम, आम की जो पकी कच्चा आम होता है वो उसको डाल के हमने इसमें पीस लिया है। खटाई की मात्रा थोड़ी सी ज़्यादा रहती है इसमें। और एक प्याज ज़रूर डालें जो आप वो जो गले में खराश होती है वो वाले पत्ता बनाए तो। और इसमें हमने दो चम्मच के लगभग इसमें हमने चावल का आटा डाल दिया है और इसे भी हम हल्दी डाल देंगे और इसमें हमने जीरा डाल दिया है और इसे हम मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से। चने की दाल और चावल का आटा अच्छे से मिक्स हो जाए। इस तरह से हमने इसे मिक्स कर लिया है और इस पर हमने स्वाद के अनुसार नमक डाल लिया है और इसे भी हम मिक्स कर लेंगे। और इसमें हमने थोड़ा सा आमचूर खटाई डाल ली है और इसे भी हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। और ये रहे अरबी के पत्ते, इसे हमने धो लिया है। धोने के बाद एक साइड में रख दिया था ताकि जो उसके पत्ते हैं, पानी है, वो अच्छे तरीके से सूख जाए। और ये पत्ते को हमने एक पत्ता ले लिया, जो बड़ा साइज का पत्ता होता है वो ले लिया है। उसे एक हमने फर्श पे बिछा लिया है और उस पे हमने जो ये बेसन का पेस्ट बनाया था चने की दाल का, वो इस पत्ते के ऊपर एक एक करके हम इस तरह से लगा देंगे। चारों तरफ पत्ते से बहुत अच्छे तरीके से लगा दें और एक, एक उससे छोटा पत्ता लगाएं। एक एक करके हम इस तरह से इसके ऊपर आठ दस पत्ते हम रख लेंगे। फिर ये छोटा पत्ते भी है वो भी एडजस्ट हो जाते हैं जो बीच बीच में लगाते हैं तो। आधा पत्ता भी हो वो भी चल जाएगा, लेकिन नीचे का पत्ता हो, सबसे पहला वाला पत्ता हो वो थोड़ा बड़ा हो। इस तरह से इसमें हमने आठ दस पत्ते लगा दिए हैं। फिर हमने इसे थोड़ा सा बड़ा पत्ता ले लिया है। इस तरह से हमने कई पत्ते को लेने के बाद पहले हम एक साइड से मोड़ेंगे। देखिए एक साइड से मोड़ लिया है।
अब इसमें हम दूसरे साइड से मोड़ के हल्का सा बेसन ये लगा लेंगे, चने की दाल को पीसा था, और इस तरह से भी लगा लेंगे। और इसे हमें हल्के हाथों से टाइट करके मोड़ना है, रोल कर लेना है। हमें टाइट करना नहीं आता है अच्छे तरीके से, हम इसको लपेट नहीं पाते हैं, लेकिन आप इसे अच्छे तरीके से बनाइएगा इस तरह से टाइट करके, ताकि पत्ते फटे ना और एक दूसरे से चिपकते जाएं। और इस तरह से देखिए रोल हो गया है। रोल करने के बाद इस तरह हाथों से आप गोल कर लीजिए और जिस तरफ से खुला है उसी साइड से नीचे की साइड से रख दें ताकि वो खुले ना। ये हमारे दो अरबी के पत्ते के पकौड़े बना लिया है हमने। और एक कुकर ले लिया, कुकर में हमने एक चम्मच तेल डाला है और आधा कप पानी डाला है। और इसमें हम जो अरबी के पत्ते को बेसन में लपेट के रखा हुआ था वो एक एक करके हम इसके अंदर डाल देंगे। तीन हमने बनाए हैं, तीनों इसके अंदर डाल दिए हैं। वीडियो हमारी अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस तरह से इसे हमने बंद कर देना है, पानी अब बिल्कुल नहीं डालना है। गैस पे रखेंगे तीन सीटी आने तक। इसे हम गैस पे तीन सीटी आ जाएगी, फिर हमारे पकौड़े तैयार हो जाएंगे। वीडियो थोड़ी सी स्किप हो गई है। और इस तरह से पकौड़े ये तैयार होंगे। फिर इसे हम छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। वीडियो हमारी अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इसे अपने फैमिली फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर करें। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।